शहीर अहमद ने तुम्हें प्रपोज किया है? शहीर इंडस्ट्रीज के ओनर ने? तो हैरान हो गई यार।
और मैं भी तुम्हारी तरह ही हैरान हुई थी और इसी चक्कर में उसे एक बार इनकार भी कर आई।
तुम पागल हो? तुम शहीर अहमद जैसे शख्स को इनकार कराई?
सच्ची बात बताऊं, तुम्हारे साथ हुए हादसे के बाद मैं बहुत डर गई थी माई। और फिर तुम्हारे मामू भी तो उस शख्स को जानते थे ना, लेकिन देख लो उसने तुम्हारे साथ क्या किया। मुझे ऐसा लगा कि शहीर मुझ जैसी लड़की से क्यों शादी करे, मैं तो एक आम सी लड़की हूँ, और फिर उसको भला रिश्तों की कमी होगी।
एक सेकंड, तुम पागल तो नहीं हो? कहाँ लिखा है कि जो मेरे साथ हुआ है तुम्हारे साथ भी होगा? पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती रहा।
ऐसा भी हो सकता था, लेकिन शायद मैं बहुत घबरा गई थी।
ऐसा ही होता। खैर मैं तो हैरान हूँ तुम्हारी बेवकूफ़ी पे यार। वो तो शुक्र है तुम्हारे चचा जान ने अक्लमंदी से काम लिया, वरना तुम तो एक घाटे का सौदा कर चुकी थी। और मुझे एक बात बताओ, तुम्हें उसकी शराफत और अच्छाई का अंदाज़ा इस बात से भी नहीं हुआ कि जब बॉस ने तुम्हें पूरे ऑफिस के सामने इतना इंसल्ट किया था तो उसने बॉस को मजबूर किया था कि वो तुमसे माफ़ी मांगे, और तुम्हारी जॉब बचाने की खातिर उसने करोड़ों की इंश्योरेंस भी खरीद ली यार। फिर तुम्हारी बहन को चोरी के इल्ज़ाम से भी छुड़वाया यार, और उसने कभी इस बात को जताया नहीं। क्या तुम्हें अब भी अंदाज़ा नहीं हुआ उसकी अच्छाई का?
मुझे इस बात का बिल्कुल अंदाजा हो गया था। इनफैक्ट उस दिन अगर सिद्दीकी साहब मेरे सामने ना आते तो मुझे पता ही नहीं चलता कि इन सब मामलात के पीछे शहीर अहमद का हाथ है। और फिर अशफाक साहब ने इतनी डिटेल्स दी तो मुझे समझ में आया कि ये क्या हो रहा है।
चलो शुक्र है तुमने कोई तो अक्लमंदी का काम किया कि अशफाक साहब से कॉल करके डिटेल्स ले ली। अब कोई मजीद बेवकूफ़ी मत करना और खुशी खुशी अपनी शादी की तैयारी करो।
ठीक है, ये तो मैं कर लूंगी, लेकिन तुम मुझे डांटना बंद करो। कभी कभी तो मुझे ऐसा लगता है कि शहीर अहमद ने तुम्हें अपॉइंट किया मुझे सुनाने के लिए।
शहीर अहमद जैसे हैंडसम इंसान के लिए तो ना ये सर्विस मैं फ्री में देने के लिए तैयार हूँ।
लेकिन ये कैसे हो सकता है शहीर? मैं चाचा जान के साथ कैसे आ सकती हूँ?
तो इसमें क्या मुश्किल है? मैं तो आज चाचा जान से साफ साफ बात कर रहा हूँ, 15 दिन के अंदर अंदर शादी कर रहे हैं, मुझसे और इंतजार नहीं होता।
अब इतनी जल्दी भी नहीं मैंने कहा।
तुम रह सकती होगी, लेकिन मेरे लिए अब तुमसे दूर रहना नामुमकिन हो गया। जब से तुमसे मिला हूँ ऐसा लगने लगा है जैसे अपने ही वजूद के किसी खोए हुए हिस्से से मिल रहा हूँ। तुम्हें पाऊंगा तो मुकम्मल हो जाऊंगा।
और शहीर, जो मैंने आपके साथ ज़्यादती की है, अगर मुझे पता होता कि आप मुझे प्रोटेक्ट कर रहे हैं तो इस तरह ऑफिस कभी नहीं आती।
कब तक उस गलती के लिए शर्मिंदा होगी जो तुमने नहीं की?
जब तक मेरे अंदर का गिल्ट दूर नहीं हो जाता।
गिल्ट खत्म करने के लिए मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से भी दिया जा सकता है, या फिर साथ लंच भी किया जा सकता है। मैं बहुत आराम से राजी हो जाता हूँ, बस मनाने का हुनर आना चाहिए।
बहुत फनी बातें करते हैं आप।
फिर बताइए कैसे गिल्ट खत्म?